तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको HDFC bank से 10 लाख रुपए का home loan लेना है और वो लोन लेना है उनको 10 सालों के लिए। तो उनको ये जानना है कि मेरी मंथली सैलरी कितनी होनी चाहिए 10 लाख का home loan यहाँ से लेने के लिए। इसके अलावा बात करेंगे यहाँ पे क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आपको लोन मिलेगा, फीचर्स बेनिफिट की बात करेंगे, इसके अलावा Eligibility और डॉक्यूमेंट क्या क्या रिक्वायर होते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को जरूर ऑल पे कर दीजिएगा। तो जैसा आप देख सकते हो HDFC bank में आपको डोर स्टेप की फैसिलिटी मिल जाती है कि आपके घर आके जो है सारे home loan के प्रोसेस वगैरह कर दिया जाएगा, डॉक्यूमेंट भी आपका घर आके ही ले लिया जाता है। इसके अलावा रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे मिनिमम देखने को मिलते हैं, हैसल फ्री डॉक्यूमेंटेशन लगता है और क्विक प्रोसेसिंग यहाँ पे हो जाती है। इसके अलावा बात करें यहाँ पे कौन कौन से home loan की स्कीमें चलती हैं, देखिए यहाँ पे home loan चलता है, प्लॉट लोन चलता है, रूरल हाउसिंग लोन है, एनआरआई home loan है, इसके अलावा home renovation loan, home extension loan, top up loan भी यहाँ पे मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी और बैलेंस ट्रांसफर की फैसिलिटी भी आपको देखने को मिल जाती है। तो फिलहाल हम बात करने वाले हैं यहाँ पे home loan की। तो यहाँ पे हम home loan वाले सेक्शन पे जाते हैं। तो अगर आप home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट देखो HDFC bank में, तो देखिए आप अगर जो स्पेशल home loan रेट चलते हैं सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल के लिए, जिसकी स्टार्टिंग होती है 8.75% से और मैक्सिमम 9.65% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। इसके अलावा जो इनके स्टैंडर्ड हाउसिंग लोन रेट चलते हैं, जिसमें स्टार्टिंग होती है 9.40% से 9.95% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। बात कर ले प्रोसेसिंग फीस की, तो देखिए अगर आप कोई भी सैलरीड हो या सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल हो और वो यहाँ से home loan, प्लॉट लोन वगैरह लेता है तो उसको 0.50% लोन अमाउंट का जो है प्रोसेसिंग फीस देनी पड़ती है। इसके अलावा अगर आप कोई सेल्फ एम्प्लॉयड नॉन प्रोफेशनल हो तो उनके लिए प्रोसेसिंग फीस 1.5% तक लगती है अप टू लोन अमाउंट का। इसके अलावा एनआरआई जो है उनके लिए 1.25% लगती है फीस। Eligibility क्राइटेरिया क्या रहता है, तो मिनिमम एज अप्लाई करने की 18 साल रहती है, मैक्सिमम 70 ईयर की एज तक जो आप अपने लोन को चुका सकते हो। कोई भी सैलरीड हो गया, सेल्फ एम्प्लॉयड हो गया, अप्लाई कर सकता है यहाँ से। नेशनलिटी इंडियन रेजिडेंट अप्लाई कर सकते हैं। टेन्योर आप मैक्सिमम देखिए 30 सालों के लिए यहाँ से home loan ले सकते हो। और मंथली सैलरी आपकी कितनी होनी चाहिए, तो मंथली सैलरी कम से कम आपकी 25,000 अगर है तो आप यहां से आराम से जो है home loan ले सकते हो। बात करें यहाँ पे जो सेल्फ एम्प्लॉयड आते हैं, तो सेल्फ एम्प्लॉयड में भी दो कैटेगरी आती है, एक आते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल, एक होते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड नॉन प्रोफेशनल। तो सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल में आपके आते हैं doctor, lawyer, chartered accountant, architect, consultant, engineer, company secretary. वही नॉन प्रोफेशनल में आते हैं आपके ट्रेडर, कमीशन एजेंट और कॉन्ट्रैक्टर। अब यहाँ पे अगर आपको एप्लीकेंट ऐड कराते हो तो आपके जो, जो लोन अमाउंट की Eligibility होगी वो बढ़ जाएगी। जैसे अगर आप मान लीजिए अकेले लेते हो और आपकी 25,000 इनकम है, तो 25,000 इनकम पर मान लीजिए आपको यहाँ से 6 लाख रुपए का लोन मिल जाता है। अब अगर आप किसी को एप्लीकेंट के ऐड कराते हो, उसकी भी इनकम जो है 25,000 रुपए है, तो उसका भी जो है 6 लाख रुपए ऐड हो जाएगा। तो आप टोटल जो है 12 लाख रुपए का लोन जो है लेने के लिए एलिजिबल होगे अगर आप को एप्लीकेंट ऐड कराते हो। तो कितना लोन अमाउंट मिलता है, देखिए अगर आप 30 लाख तक का लोन लेते हो तो प्रॉपर्टी कॉस्ट का 90% लोन मिलता है। 30 लाख से 75 लाख के बीच का लोन लेते हो प्रॉपर्टी कॉस्ट का 80% लोन मिलता है।
और अगर आप पचहत्तर लाख के ऊपर का लोन लेते हो तो प्रॉपर्टी कॉस्ट का 75 परसेंट लोन जो है वो HDFC bank आपको प्रोवाइड कर देता है। बात कर लेते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन आपके क्या लगते हैं, तो पैन कार्ड आपका मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है। इसके अलावा एक आईडी प्रूफ और एक एड्रेस प्रूफ आपको देना पड़ता है, जिसमें आप पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह दे सकते हो। इसके बाद देखिए इनकम प्रूफ के तौर पर जो सैलरीड होंगे उनको थ्री मंथ का सैलरी स्लिप, सिक्स मंथ का बैंक अकाउंट स्टेटमेंट जिस अकाउंट में आपकी सैलरी आती होगी। इसके अलावा फॉर्म सिक्सटीन या आईटी रिटर्न, दोनों में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आप दे सकते हो। वहीं जो सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल होंगे उनको आईटीआर लास्ट टू ईयर का देना पड़ता है, ऑडिटेड बैलेंस शीट हो गया, profit and loss account statement last two year का देना पड़ेगा और ट्वेल्व मंथ का आपको करंट और सेविंग अकाउंट स्टेटमेंट जो है अपना यहाँ पे दिखाना पड़ता है। प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट आपके अलग अलग होंगे, जिस टाइप की भी आप प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हो या आपकी अपनी एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी है उसमें कंस्ट्रक्शन कराने के लिए लोन ले रहा हो। तो देखिए अगर आप कोई न्यू प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो कॉपी ऑफ अलॉटमेंट लेटर या बायर एग्रीमेंट दे सकते हो। तो जो भी आपने पेमेंट करी होगी बिल्डर या डेवलपर को वो आपको देनी पड़ेगी। अगर आप कोई रीसेल home खरीद रहे हो तो टाइटल डीड जो होगा उसकी देनी पड़ेगी, इनिशियल पेमेंट जो है आपको सेलर को जो आपने करी होगी वो उसकी कॉपी दिखानी पड़ेगी और copy of agreement to sale आपको देना पड़ता है। अगर आप अपने प्लॉट में जैसे कंस्ट्रक्शन कराने के लोन ले रहे हो तो टाइटल डीड ऑफ प्लॉट हो गया, proof of no encumbrance of property हो गया, कॉपी ऑफ प्लान हो गया। इसके अलावा construction estimate by an architect या सिविल इंजीनियर के द्वारा जो भी कंस्ट्रक्शन में जो है खर्चा आएगा उसका जो है एस्टिमेट आपको यहाँ पे देना पड़ता है। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगते हैं। इसके अलावा कुछ अदर डॉक्यूमेंट भी है जो यहाँ पे आपको देने पड़ते हैं। अब यहाँ पे हम देखने वाले हैं कि जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनको दस लाख रुपए का यहाँ से home loan लेना है तो उनकी मंथली सैलरी कितनी होनी चाहिए और उनको लोन लेना दस सालों के लिए। तो यहाँ पे हम आ गए देखिए Eligibility कैलकुलेटर पे, ये HDFC bank का ही home loan का Eligibility कैलकुलेटर है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो सबसे पहले तो आपको अपना टेन्योर सेलेक्ट करना है। तो टेन्योर हमने सेलेक्ट कर दिया कि मेरा दस साल के लिए हमको चूंकि लोन लेना है। रेट ऑफ इंटरेस्ट हमको एट पॉइंट सेवन फाइव के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर किया जा रहा है। तो देखिए अगर आपकी पच्चीस हजार सैलरी है और अगर आप दस सालों के लिए यहाँ से home loan लेते हो तो सात लाख सत्तानवे हजार रुपए का लोन ले सकते हो। यहाँ पे हम सैलरी बढ़ाते हैं चूंकि हमको दस लाख का लोन चाहिए, तो अगर हम तीस हजार सैलरी करते हैं तो देखिए अगर आप मंथली सैलरी अगर आपकी तीस हजार है और दस साल के लिए आप लोन लेते हो तो आप दस लाख सत्तर हजार एक सौ चौरासी रुपए का लोन लेने के लिए एलिजिबल होगे, जिसकी एट पॉइंट सेवन फाइव के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर महीने की जो किस्त आएगी वो तेरह हजार पांच सौ रुपए की आएगी। इसके अलावा अगर आपकी कोई अदर ईएमआई पहले से ही चल रही है तो वो अमाउंट भी आप यहाँ पे डाल सकते हो, जिससे आपको बता देगा कि आप कितना जो है home loan का लोन अमाउंट लेने के लिए एलिजिबल होगे। तो इस तरीके से आप अपनी मंथली सैलरी डाल के और टेन्योर सेलेक्ट करके आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो आपको कितना जो है HDFC bank से home loan मिल सकता है। अब इस लोन की हम आपको ईएमआई वगैरह कैलकुलेट करके बताते हैं कैसे आप कैलकुलेट करके आइए तेरह हजार पांच सौ। तो इसके लिए जो हमें home loan अमाउंट लेने के लिए एलिजिबल होंगे यही हमने home loan का अमाउंट ले लिया और यहाँ पे हम आ गए अपने ईएमआई कैलकुलेटर पे, यहाँ पे हमने अमाउंट डाल दिया। रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर करा जा रहा है हमको एट पॉइंट सेवन फाइव के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर, और अगर हम दस सालों के लिए home loan लेते हैं तो देखिए तेरह हजार पांच सौ की ईएमआई बन रही, जो आपने यहाँ पे देखा तेरह हजार पांच सौ की ईएमआई। और यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हो टोटल इंटरेस्ट आपको कितना पे करना पड़ेगा, जो कि करना पड़ेगा आपको पांच लाख बयालीस हजार रुपए का। टोटल पेमेंट आपको कितनी करनी होगी, सोलह लाख बीस हजार रुपए की आपको टोटल पेमेंट करनी होगी। तो इस तरीके से आप अपना मंथली ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट चेकआउट कर सकते हो इस ईएमआई कैलकुलेटर पर। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी हम यहाँ पे देखने वाले हैं कौन कौन से टाइप्स ऑफ home loan यहाँ पे चलते हैं HDFC bank में, उसकी स्कीमें देखते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं types of HDFC home loan कौन कौन से चलते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले चलता है HDFC bank housing loan, जिसमें अगर तो अगर आपको कोई फ्लैट परचेज करना हो, बंगलो या रो हाउस परचेज करना हो, आपको अलॉट हुआ हो, या अगर आप किसी प्राइवेट डेवलपर के द्वारा भी जो है खरीदते हो तो वो लोग भी जो है लोन ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप कंस्ट्रक्शन कराने के लिए भी लोन ले सकते हो। कितना देखिए लोन मिलता है, नाइन्टी परसेंट प्रॉपर्टी कॉस्ट का मिल जाता है अगर आप तीस लाख तक का लोन लेते हो। मैक्सिमम तीस सालों के लिए यहाँ पे लोन मिल जाता है। और जो अगर आप रिपेयर, रेनोवेशन या कंस्ट्रक्शन के लिए लोन ले रहे हो तो आप बीस सालों के लिए लोन ले सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे home loan बैलेंस ट्रांसफर की फैसिलिटी मिलती है। अब जिनका भी home loan किसी अदर बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी में चल रहा है, उनको HDFC bank में अपना home loan ट्रांसफर कराना है तो वो यहाँ से करा सकते हैं इस स्कीम से। इसके अलावा यहाँ पे रूरल हाउसिंग लोन स्कीम चलती है, जिसमें कोई भी एग्रीकल्चरिस्ट हो गया, जिसमें आते हैं आपके डेयरी फार्मर्स हो गए, प्लांटर्स या हॉर्टिकल्चर्स हो गए, उनको अगर प्रॉपर्टी परचेज करनी है या कंस्ट्रक्शन कराना है अपनी प्रॉपर्टी पे, अब यहाँ पे जो फार्मर वगैरह हैं उनको भी जो है यहाँ पे लोन वगैरह आराम से मिल जाता है, वो इस स्कीम से जो है लोन ले सकते हैं। अब उनको देखिए तीस लाख तक का अगर उनको लोन लेना है तो प्रॉपर्टी कॉस्ट का एट्टी परसेंट तक लोन उनको मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे प्लॉट लोन स्कीम चलती है। अगर आपको कोई प्लॉट जो है डायरेक्ट अलॉटमेंट हुआ है तो उसमें भी आप लोन ले सकते हो, या किसी इंडिविजुअल से आप प्लॉट रिसेल कर रहे हो तो वो लोग भी जो है यहाँ से लोन ले सकते हैं इस स्कीम से। इसके अलावा यहाँ पे होम रेनोवेशन स्कीम चलती है। आप अगर आपको अपने घर में फ्लोरिंग, टाइलिंग, पेंटिंग, प्लास्टर वगैरह कराना है तो उसके लिए भी आप यहाँ पे लोन ले सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे होम एक्सटेंशन लोन चलता है कि मान लीजिए आपका जो एक एग्जिस्टिंग घर है उसमें सिर्फ ग्राउंड फ्लोर बना हुआ है, आपको फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर का जो है काम करवाना, तो होम एक्सटेंशन लोन से आप जो है यहाँ से लोन ले सकते हो। रिनोवेशन कॉस्ट का 90% तक लोन यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा टॉप अप home loan भी चलता है। अब जिनका भी home loan HDFC bank में चल रहा है, टॉप अप लोन लेने के लिए भी एलिजिबल हो जाते हैं। ये देखिए HDFC bank में home loan की स्कीमें चलती है, जिसके बारे में आप इंफॉर्मेशन वगैरह चेकआउट कर सकते हो। और अगर आपको ईएमआई कैलकुलेट करना है, इस ईएमआई कैलकुलेटर पे आप डिटेल से ईएमआई कैलकुलेट कर सकते हो। और अगर आपको लोन्स के ऑफर जानने हैं किसी भी बैंक के, जैसे यहाँ पे हर बैंक का आपको home loan का लिंक मिल जाएगा। तो जैसे हम बात कर रहे हैं HDFC bank के home loan की, तो इसके लिंक पे आपको जाना है। लिंक पे जाके आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो इनकी स्कीमों के बारे में। डायरेक्ट आपको यहीं से ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक भी मिल जाएगा। अपनी Eligibility भी जो है चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे Eligibility कैलकुलेटर का भी आपको लिंक देखने को मिल जाता है। मैक्सिमम पंद्रह करोड़ तक का जो है HDFC bank home loan provide कर देता है। इसके अलावा इसके फीचर्स बेनिफिट आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। और कोई ऑफर अगर HDFC bank लॉन्च करता है उसका भी लिंक आप इस वेबसाइट पर देख सकते हो। तो इस वेबसाइट का भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। वीडियो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस बैंक के home loan के बारे में हमसे इंफॉर्मेशन लेना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।